दोस्तों, अगर अपने घर में आप plumbing का काम शुरू करने जा रहे हैं तो इस वीडियो को पूरा देखें। इस वीडियो के अंदर मैंने बताई है वो सब गलतियाँ जो बहुत सारे लोग कर रहे हैं और आपको नहीं करनी है, और इसी वजह से आपका बहुत सारा पैसा बच सकता है। दोस्तों, इंडिया में पैंसठ परसेंट घरों के अंदर फ्यूचर में plumbing की प्रॉब्लम आती ही आती है। मैं चाहता हूं आपके घर में ना आए, इस वीडियो को पूरा देखें। और ये वीडियो आपके लिए बिल्कुल फ्री नहीं है दोस्तों, इसके लिए आपका एक लाइक लगेगा, तो लाइक का बटन दबा के मुझे जरूर सपोर्ट करें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, 40% लोग ये गलती करते हैं कि प्लास्टर और फ्लोरिंग का काम जल्दी जल्दी करवा लेते हैं। plumbing के काम उन्हें बाद में याद आते हैं कि plumbing का ये वाला काम तो रह ही गया, और उसको ठीक कराने के लिए फिर वो प्लास्टर को फ्लोर को तुड़वाएंगे, दोबारा कराएंगे, और इसी वजह से कंस्ट्रक्शन की कॉस्ट बढ़ जाती है। तो ध्यान रखने वाली बात दोस्तों ये है कि पहले अपना plumbing का काम अच्छे से करा लें, उसके बाद ही प्लास्टर और फ्लोरिंग का काम स्टार्ट कराएं। दोस्तों, plumbing का काम स्टार्ट कराने से पहले आपके लिए ये जानना बहुत ज़रूरी है कि आपको कौन सा पाइप कहाँ पे लगवाना है। और काफ़ी लोग ये गलती करते हैं जिसकी वजह से बाद में उनके घर में लीकेज की समस्या शुरू हो जाती है। दोस्तों, आपके घर में तीन तरह के पाइप लगते हैं। Upvc pipe ठंडे पानी के लिए होता है, Cpvc pipe गर्म पानी के लिए होता है, और S W R sewage pipes होते हैं जो मोटे वाले होते हैं। तो अपने घर में कहीं भी आप गर्म पानी की fitting करा रहे हैं, गीजर से लेके कहीं पर भी toilet या kitchen में, तो आपको Cpvc pipe use करने हैं। ठंडे पानी की fitting के लिए, नॉर्मल पानी की fitting के लिए आप Upvc pipe use कर सकते हैं। अगर दोस्तों आप नॉर्थ इंडिया में रहते हैं तो मैं रिकमेंड करूंगा आप पूरी fitting Cpvc pipe की ही कराएं, क्योंकि गर्मियों में नॉर्थ इंडिया में पानी की टंकी बहुत गर्म हो जाती है, जिसकी वजह से ठंडे पानी की जगह भी गर्म पानी आता है। तो इस चीज़ का ध्यान रखें दोस्तों। अब अगला पॉइंट जो है दोस्तों, ये गलती कुछ लोग कर रहे हैं। पिछले दिनों मैं अपने क्लाइंट के पुराने घर में गया, जहां मुझे जाके चला पता कि उनकी kitchen में से toilet की स्मेल आ रही है, और जब भी कोई bathroom में नहाने जाता है तो साबुन, शैम्पू और सर्फ की स्मेल उनकी kitchen में आती रहती है। तो फाइनली चला पता कि उनका जो toilet की पाइपलाइन है वो kitchen से होते हुए आ रही है। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है, जो आपके bathroom की पाइपलाइन है वो अलग होनी चाहिए और kitchen की अलग होनी चाहिए, वो आपको अटैच नहीं करनी है बिल्कुल भी। ऐसा ना हो कि आपकी वॉशरूम की पाइपलाइन kitchen से होते आ रही है, क्योंकि बाद में आपको बहुत दिक्कत होगी, उसमें आपका खर्चा भी रहेगा चेंज कराने में। दोस्तों अगला पॉइंट है शट ऑफ वेल्व। देखिए, आपका kitchen हो, toilet हो या वॉशिंग एरिया हो, आपको हर जगह शट ऑफ वेल्व देने हैं, क्योंकि दोस्तों अगर फ्यूचर में कभी कोई दिक्कत आती है किसी एरिया में घर के plumbing से रिलेटेड, तो आप शट ऑफ वेल्व को आराम से वहाँ बंद करके वहाँ का पानी रोक सकते हैं। तो आपको छत पे जाके टंकी बंद करके पूरे घर का पानी नहीं रोकना है। तो शट ऑफ वेल्व लगाना हर पार्ट पे बहुत ज़रूरी है, तो उसका जरूर ध्यान रखें। शट ऑफ वेल्व हर जगह होने चाहिए। दोस्तों अगली जो गलती है काफ़ी लोग काफ़ी टाइम से करते आ रहे हैं, तो जब भी उनकी वॉल की कटिंग होती है plumbing पाइप लगाने के लिए, वो चेक ही नहीं करते कि वॉल की कटिंग का लेवल सही से मेंटेन हो रहा है कि नहीं हो रहा है। कई बार क्या करते हैं, कटिंग के टाइम पे वर्कर ध्यान नहीं देते हैं तो वॉल की कटिंग को टेढ़ा मेढ़ा कर देते हैं, और जिससे पाइप लगने के बाद आपको प्रेशर नहीं आएगा टंकी में। आप सोचेंगे टंकी का पानी पूरा भरा हुआ है फिर भी प्रेशर नहीं आ रहा है, वो इसी वजह से है कि कटिंग आपकी सही से नहीं हो रखी और उसके अंदर पाइप भी फिर फिट जो हुए हैं वो टेढ़े ही हुए हैं। तो इस बात का ज़रूर ध्यान रखें कि अच्छी कटिंग हो लेवल पे और साफ सुथरी कटिंग हो। और दोस्तों पानी की टंकी को लगा के आप चेक कर लें, प्लास्टर और फ्लोर होने से पहले जब plumbing का काम आपका हो जाए तो पानी की टंकी लगा के चेक कर लें कहीं पर लीकेज तो नहीं हो रही है, सब कुछ प्रेशर वगैरह सब सही आ रहा है। उसके बाद ही प्लास्टर और फ्लोरिंग का काम कराएं, क्योंकि बाद में अगर आप चेक करेंगे और लीकेज हो गई तो बहुत बड़ी समस्या हो जाएगी, फिर आपको तोड़ा फोड़ी करनी पड़ेगी जिसके आपको एक्स्ट्रा पैसे देने होंगे। और दोस्तों जब भी आपका plumbing का काम हो गया हो, प्लास्टर नहीं हुआ हो, आप पहले ही दीवार की सबकी फोटो ले लें ताकि आपको पता रहे कि आपके plumbing के पाइप दीवार में कहाँ कहाँ जा रहे हैं। तो फोटो आपके पास रहेगी तो फ्यूचर में कुछ तोड़ा फोड़ी करनी होगी तो आपको पता रहेगा कि कहाँ पर आपके पाइप्स हैं और ये आपके बहुत काम आएगी। तो फोटो ले लें प्लास्टर होने से पहले। दोस्तों अगली गलती ऐसी है जो बहुत लोग अपने घर में कर देते हैं और उसकी वजह से उनके सिंक और वॉश बेसिन से स्मेल आती रहती है। तो वो लोग नहानी ट्रैप लगा देते हैं अपने सिंक में और वॉश बेसिन के नीचे। तो दोस्तों ये गलती आपको नहीं करनी है। आपके सिंक और वॉश बेसिन के नीचे मल्टी फ्लोर ट्रैप होना चाहिए ताकि स्मेल वहां पर ना बने। दोस्तों जो अगली गलती है ये सबसे ज्यादा लोग करते हैं वो है प्लानिंग। और इसी गलती की वजह से दोस्तों कभी उन्हें प्लिंथ बीम फोड़नी पड़ती है पाइप निकालने के लिए, कभी लेंटर में होल करते हैं। तो दोस्तों plumbing का काम स्टार्ट होने से पहले अपने आर्किटेक्ट से प्रॉपर plumbing की प्लानिंग करा लें, इससे आपका पैसा भी बचेगा और काम भी आपका बहुत अच्छा होगा। क्योंकि अगर आप प्लिंथ बीम फोड़ते हैं या लेंटर फोड़ते हैं, आप बेसिकली अपने स्ट्रक्चर को कमज़ोर कर रहे हैं plumbing के लिए, और बहुत लोग ये गलती करते हैं। दोस्तों इस गलती से बचे, प्लानिंग पहले ही करा लें। दोस्तों अगला पॉइंट है स्लोप। जो भी आपके आउटलेट पाइप्स हैं दोस्तों, जितने भी आपके तीन इंच, चार इंच या छः इंच के पाइप्स हैं जो आउटलेट जो बाहर जा रहे हैं पानी को लेके, उन सबको दोस्तों आपको हर दस फीट बाद एक इंच डाउन रखना है। इस तरह का अगर आप स्लोप लाते हैं तो पानी की निकासी घर से बहुत अच्छे से होगी, यानी पानी अच्छे से घर से एग्जिट कर पाएगा बिना किसी परेशानी। दोस्तों जो मेरे हाथ में आप देख रहे हैं पाइप और फिटिंग, ये आपकी दीवारों में और फ्लोर में लगनी है। अगर इन फ्यूचर ये खराब हो जाता है तो आपको अपनी दीवारें और टाइलें फोड़ के इनको ठीक कराना पड़ेगा, रिप्लेस कराना पड़ेगा। तो चाहे टाइल और पेंट आपने कितना ही महंगा कराया दोस्तों, अगर फिटिंग आपकी अच्छी क्वालिटी की नहीं होगी तो फ्यूचर में आपको सब कुछ तोड़ के दोबारा ठीक कराना पड़ेगा। और यकीन मानिए दोस्तों, ठीक कराने के बाद भी वो अच्छी फीलिंग आपको नहीं आएगी। इस वक्त जो मेरे हाथ में है ये स्कीपर कंपनी के पाइप्स और फिटिंग है, ये बहुत ही अच्छी क्वालिटी की है और आप चाहें तो अपने घर में इसको यूज़ कर सकते हो। मैं भी अपनी कुछ साइट में इनको यूज़ कर चुका हूँ। चलिए दोस्तों अब देखते हैं कहाँ पर आपको कौन सा पाइप यूज़ करना है। तो जो आपका वाटर टैंक है वहाँ पर इनलेट और जो आउटलेट पाइप है वो Cpvc हो या यूपीवीसी हो, वो एक से डेढ़ इंच की होनी चाहिए। आपका वॉशरूम और kitchen में जो डिस्ट्रीब्यूशन पाइप है वो पौन इंच और हाफ इंच का होना चाहिए। दोस्तों जो आपके घर में वेस्ट वाटर और सॉइल पाइप्स होंगे वो होने चाहिए मिनिमम चार इंच के, वर्टिकल हो या हॉरिजॉन्टल हो। जो रेन वाटर पाइप है ओपन हो या अंडरग्राउंड हो, वो मिनिमम तीन इंच को आपको रखना है। वॉश बेसिन और सिंक पाइप आपको एक से दो इंच का रखना है दोस्तों। और जो वेंट पाइप है दोस्तों, जो toilet में आप गैस के लिए लगाते हैं, वो मिनिमम तीन इंच का रखिए। आपको दोस्तों कोई भी डाउट हो आप कमेंट करें वीडियो के नीचे। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।